दोस्तों, UPPCS का जब एग्ज़ाम होता है तो उसमें कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनको हिंदी बहुत अच्छी आती है, यूपी बोर्ड से पढ़े होते हैं, हिंदी में कमांड होती है। कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कॉन्वेंट से पढ़े होते हैं और इंग्लिश में बहुत अच्छी कमांड होती है, वो इंग्लिश में पेपर देते हैं। बट कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो और जिनकी संख्या बहुत लगातार बढ़ रही है, जिनको इंग्लिश भी अच्छी आती है, जिनको हिंदी भी अच्छी आती है, या यूँ कहें कि जिनको ना हिंदी अच्छी तरीके से आती है ना ही इंग्लिश अच्छी तरीके से आती है, और ये बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि वो कौन से MEDIUM में UPPCS का पेपर दें। दोस्तों, ये वीडियो जो है ये इन्हीं लोगों के लिए है जिनकी इंग्लिश और हिंदी दोनों अच्छी है या दोनों ही ख़राब है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि UPPCS में क्या माध्यम लें, हिंदी लें या इंग्लिश लें। देखिए, जिसको क्लियर है कि वो हिंदी में पेपर देगा वो ठीक है, जिसको क्लियर है कि इंग्लिश में पेपर देगा वो भी क्लियर है, लेकिन ये वीडियो जो है वो ये है उनके लिए है जो कंफ्यूज हैं, जिनकी पढ़ाई कॉन्वेंट में या सेमी कॉन्वेंट स्कूल में हुई है, तो वो क्या लें, इस वीडियो में हम देखेंगे। नमस्कार दोस्तों, PCS Guruji में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले ये देखते हैं कि हिंदी जो होती है, हिंदी में जो एग्ज़ाम देते हैं उनको क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो वीडियो बनाया है ये पूरा का पूरा ऑब्जर्वेशन पे है, ये मेरे व्यक्तिगत एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन पे है। जितना भी मैंने PCS को देखा है, समझा है, तो मेरा क्या, मेरी क्या राय, राय बनी है, क्या राय मैंने रखी है, उसके ऊपर बनाया है। इसका कोई फैक्ट मतलब फैक्ट्स नहीं है, कोई डेटा नहीं है जिसको मैं एनालाइज कर सकता था। ये मेरा अनुभव है, मैं वही से बताऊंगा। हो सकता है मेरा अनुभव आपको सही लगे, हो सकता है आपको मेरा अनुभव गलत लगे, पर ये मेरा अनुभव है। हो सकता है आपका अलग अनुभव भी हो सकता है, तो वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिलहाल इस वीडियो में मैं अपना अनुभव जो मैं फील करता हूँ वो मैं यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ। तो दोस्तों, पहले हिंदी की बात करते हैं। क्या उनको एडवांटेजेस होती है जो हिंदी में अपना पेपर लिखते हैं, उनको एडवांटेज क्या होता है? पहला एडवांटेज उनको दोस्तों हिंदी में होता है कि 90% जो स्टूडेंट हैं UPPCS का जो मेंस लिखते हैं, 90% से ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं वो हिंदी में लिखते हैं। तो अच्छा खासा <clears throat> लोग जो होते हैं वो हिंदी भाषा का इस्तेमाल करते हैं, 90% से ज़्यादा होते हैं। दूसरा सबसे बड़ा जो एडवांटेज उनको मिलता है वो है फैक्चुअल मटेरियल बहुत मिल जाता है, खासकर PCS प्री वाला। देखिए, आपने देखा होगा कि जितनी भी बुक्स अवेलेबल हैं मार्केट में वो ज़्यादातर हिंदी में अवेलेबल हैं। IAS में का मटेरियल आपको इंग्लिश में मिल जाएगा, लेकिन PCS का मटेरियल ज़्यादातर हिंदी में ही अवेलेबल है, और खासकर फैक्चुअल मटेरियल वाला जिसमें फैक्ट्स ज़्यादा आती है, जैसे कि PCS प्री में हमारा होता है, वो सब मटेरियल आपको बहुत ईजिली हिंदी में मिल जाता है। ठीक है, तो ये आपको एडवांटेज देता है कि आपको फैक्चुअल पोर्शन जो है वो ईजिली आपको हिंदी में मिल जाता है। लेकिन कुछ इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं हिंदी के, और पहला डिसएडवांटेज ये है कि कोई भी अच्छा न्यूज़पेपर नहीं है। अब चूंकि मेंस का जो पैटर्न है वो चेंज हो चुका है, वो IAS की तरह हो चुका है, थोड़ा एनालिटिकल होगा। तो जो कोई भी न्यूज़पेपर जो है वो अच्छा अवेलेबल नहीं है। अब दैनिक जागरण, हिंदुस्तान में आप देखते हो कि लोकल न्यूज़ बहुत छपती है, एनालाइज नहीं किया जाता है, कोई बहुत अच्छा इकोनॉमी के ऊपर या फॉरेन पॉलिसी के ऊपर इस तरह की कोई बहुत अच्छा आर्टिकल्स अमूमन आते नहीं है, इक्का दुक्का आगे अलग बात है, लेकिन बहुत अच्छा न्यूज़पेपर अवेलेबल नहीं है। तो ये सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज हिंदी वाले स्टूडेंट को ये फेस करेंगे। दूसरा क्या है कि जैसे ये है कि no good material available for analysis. अब क्या है कि एनालिसिस करने के लिए आप मान लीजिए आपका जो पेपर थ्री है, मेंस की बात कर रहा हूँ मैं, वो आपका इकोनॉमिक्स में है, इकोनॉमी है, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर आता है, ठीक है, तो वो सब चीज़ों में आपको एक ऐसा मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी जो थोड़ा एनालाइज कर सके, चीज़ों के गहराई तक जा सके, मुद्दों की गहराई तक जा सके, तो वो उसके लिए आपको थोड़ा सा दिक्कत आएगी। हिंदी में अमूमन उतना अच्छा मिलता नहीं, तो आपको कुछ ऐसे मटेरियल ढूंढने पड़ेंगे जहाँ पे वो जो हिंदी में अवेलेबल हो। दिक्कत एक चीज़ और भी है जो डिसएडवांटेज हिंदी वाले लेते हैं, वो है आपका कि चूंकि 90% से ज़्यादा लोग हिंदी में लिखते हैं तो यहाँ पे मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम है। क्या मतलब है इसका मार्जिन ऑफ एरर का? देखिए मेरा क्या अनुभव रहा है कि हिंदी में जब आदमी लिखता है, मेंस लिखता है और जब कॉपीज़ उसकी आपके एग्जामिनर के पास पहुंचती हैं, अब तो उसके पास बंडल के बंडल पड़े हुए हैं, आपके हिंदी के ज़्यादा हिंदी वाले होते हैं तो हिंदी की बंडल्स पड़े हुए हैं। तो अब चूंकि बहुत सारे लोग हिंदी बहुत अच्छी लिखते हैं, क्लिष्ट हिंदी लिखते हैं जिसे कहते हैं, और उनकी कमांड हिंदी भी अच्छी होती है, तो अगर आपकी हिंदी थोड़ी कमज़ोर पड़ गई मान लो आंसर लिखने में, और दुर्भाग्य से आपकी कॉपी एक ऐसे बंदे के बाद आती है जिसकी हिंदी अच्छी थी, बहुत अच्छी थी, तो आपको एग्जामिनर हो सकता है थोड़ा कम नंबर दे, क्योंकि देखिए एग्जामिनर भी एक इंसान होता है, ठीक है, और वो हर चीज़ रिलेटिविटी वाली होती है, रिलेटिव होता है। पहले वाला जो जिसने जो लिखा है उसके मद्देनजर से एक आपका इम्पैक्ट पड़ता है कि आपने कैसे लिखा है। कोई भी चीज़ सुंदर है तो किसी के रिस्पेक्ट में सुंदर होती है, ठीक है, एब्सोल्यूट कुछ नहीं होता, रिस्पेक्ट में होती है। जैसे आपका आंसर है तो आपसे पहले जो कॉपी गई होगी एग्जामिनर के दिमाग में वो चीज़ होती है कि हाँ पहले वाले ने क्या लिखा था, तो वो कहीं ना कहीं कंपेयर करना शुरू कर देगा। तो अगर आपकी हिंदी बहुत मजबूत नहीं है और आप हिंदी में अटेम्प्ट कर रहे हो और तो दिक्कत आ सकती है, और खासकर तब जब आपसे पहले वाली कॉपी किसी ऐसे बंदे की हो जो बहुत ही अच्छी क्लिष्ट हिंदी में मैं उसे आंसर लिखा हो। तो यहाँ पर मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम है, क्योंकि यहाँ पे एक से बढ़कर एक हिंदी में आंसर लिखने वाले लोग हैं। तो देख लीजिएगा कि आपकी हिंदी कैसे आती है। अगर बात करते हैं इंग्लिश की दोस्तों, तो इंग्लिश में जो देखा गया है कि अमूमन अब धीरे धीरे संख्या जो मैंने कहा बढ़ रही है कि 10 परसेंट से ज़्यादा लोग हो गए हैं जो अब इंग्लिश में लिखना पसंद करते हैं। जैसे जैसे कॉन्वेंट का कल्चर बढ़ता जा रहा है हमारे देश में, यूपी जो यूपी बोर्ड भी है वो इंग्लिश में आ गया है और जो नया पैटर्न आया है जिसमें IAS का जो नया पैटर्न है उसमें अभी देखने को मिलेगा कि इंग्लिश के बच्चे ज़्यादा आंसर लिखेंगे अब, ठीक है। इसका एक, एक सबसे बड़ा एडवांटेज दोस्तों ये होता है कि यहाँ पे एनालिटिकल मटेरियल बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है इंग्लिश में। अगर आप IAS के मटेरियल भी देखोगे, आप अगर IAS के कोचिंग्स जो होती हैं दिल्ली वाली, आप उनके भी देखोगे तो वो ज़्यादातर इंग्लिश में अवेलेबल अच्छा मटेरियल ज़्यादा आपको मिल जाएगा। हिंदी में भी अवेलेबल है, कुछ एक दो कोचिंग हैं जो हिंदी में भी प्रोवाइड करती हैं, बट इंग्लिश में आपको रेंज मिल जाती है, ज़्यादा रेंज मिल जाती है, ठीक है। तो मटेरियल आपको मिल जाता है, न्यूज़पेपर मिल जाते हैं आपको, द हिंदू है, इंडियन एक्सप्रेस है, फ्रंट लाइन मैगजीन है, ये सब आपको जो इंग्लिश में है, तो आपको ऐसे मुद्दों पे <clears throat> जो नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स पे हो या इकोनॉमिक्स पे हो, तो वहाँ पे आपको अच्छी कमांड करने के लिए मिल जाता है, मटेरियल अवेलेबल हो जाता है, बस आपको पढ़ना पढ़ना रह जाता है आपको। तो ये इंग्लिश वालों के एक एडवांटेजेस होते हैं। एक सबसे बड़ा एडवांटेज जो मुझे लगता है, और ये इस वीडियो का मेन जो सार है वो ये है कि दोस्तों कि मुझे लगा है, और चूंकि मैंने भी इंग्लिश में ही अपने आंसर्स अटेम्प्ट किए हैं, मैं क्योंकि मैं इंग्लिश MEDIUM का स्टूडेंट हूँ, मुझे लगता है कि इंग्लिश वाले जब आंसर लिखते हैं उनको थोड़ा एडवांटेज मिल जाता है। जैसे कि मान लीजिए कोई क्वेश्चन पूछा गया, एक बंदा जो हिंदी वाला बंदा वो भी आंसर लिखेगा और इंग्लिश वाला आंसर वो भी आंसर लिखेगा, मेंस की बात कर रहा हूँ मैं, तो हो सकता है हिंदी वालों को 10 में से 5 नंबर दे, उसी क्वालिटी में 10 में से 5 नंबर दे हिंदी वालों को, तो उसी क्वालिटी पे अगर इंग्लिश वाला लिखेगा तो हो, हो सकता है उसको 10 में साढ़े पाँच या छः नंबर मिल जाए। ये एक ऑब्जर्वेशन है, देखिए ये मैं सही या गलत नहीं है, ये मुझे लगता है कि ऑब्जर्वेशन है कि हिंदी वाला अगर लिखेगा तो 10 में से 5 मिल जाएंगे, लेकिन इंग्लिश वाला लिखेगा तो उसको साढ़े पाँच नंबर तक मिल सकते हैं। ऐसा मुझे मैंने महसूस किया और ऐसे मैंने और भी लोगों से जब बात की है, जिक्र किया है, तो उनसे भी मेरी बात निकल के आई है कि थोड़ा सा एक माइन्यूट सा एडवांटेज इंग्लिश वालों को आंसर लिखने में मिल जाता है, ठीक है। तो ये एक इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एटलीस्ट थोड़ा सा आपको एडवांटेज मिल जाएगा। अब मान लीजिए आपको आधे नंबर का भी एडवांटेज मिल रहा है हर क्वेश्चन में, तो अब चूंकि मेंस है और बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे तो आपको आराम से 40-45 नंबर का आपको एडवांटेज मिल जाएगा आपको, जो अपने आप में बहुत बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है। अब डिसएडवांटेज क्या है इसकी? देखिए डिसएडवांटेज ये है कि जो फैक्चुअल मटेरियल होता है, खासकर प्री वाला, वो आपको इंग्लिश में नहीं मिल पाएगा, कम मिलता है। अब चूंकि ठीक है घटना चक्र वगैरह आ गई हैं, लेकिन अभी भी आप देखोगे कि आपके पास खासकर प्री के लिए आपके पास मटेरियल बहुत अच्छा अवेलेबल नहीं है। प्री के लिए फैक्चुअल मटेरियल, एनालिटिकल मटेरियल तो अवेलेबल हो रहे हैं इंग्लिश में, लेकिन फैक्चुअल मटेरियल बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं। अभी भी जो पब्लिकेशन हाउस है वो जनरली हिंदी के लिए ज़्यादा प्रेफर करते हैं, वो हिंदी को ही ज़्यादा फोकस करते हैं, तो यहाँ पे आपको बहुत दिक्कत झेलनी पड़ सकती है। तो फैक्चुअल मटेरियल के लिए आपको दिक्कत आएगी, एनालिटिकल मटेरियल के लिए आपको एडवांटेज रहेगा।
अब आता है कि करें तो क्या करें। देखिए, जब सिविल सर्विसेज, जब मैं एज अ स्टूडेंट था तो मैं तैयारी कर रहा था, और चूँकि मैं कॉन्वेंट से पढ़ा था, लेकिन जब मैं PCS में आया और तो मुझे भी बहुत दिक्कत आई। आज से कुछ साल पहले तो हिंदी इंग्लिश में तो मटेरियल कुछ मिलता ही नहीं था। अब तो फिर भी घटना चक्र की किताबें आ गई, लेकिन आज से चार पाँच साल पहले तो कुछ भी नहीं मिलता था। तो मुझे भी मजबूरी में हिंदी की किताबें पढ़नी पड़ी और शुरू में मुझे बहुत दिक्कत आई, पर्सनली अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, बहुत दिक्कत आई। लेकिन लेकिन मेरी हमेशा से एक बात रही कि मैंने कभी भी लैंग्वेज को बैरियर नहीं बना दिया। मतलब कि ठीक है, दिक्कतें आएंगी, प्रॉब्लम आएगी, लेकिन मेरा ये एटीट्यूड रहा कि मैंने कहा ठीक है हिंदी में पढ़ना है, अगर हिंदी में इंपॉर्टेंट लिखा होगा तो हिंदी में पढ़ेंगे, तमिल तेलुगु कन्नड़ में भी लिखा होगा अगर मुझे लगता है कि मेरे लिए इंपॉर्टेंट है तो हम सीख के या कुछ करके उसको नोट कर लेंगे। तो मैंने जब अपने नोट्स बनाए थे तो मैंने हिंदी में पढ़ता था, न्यूज़पेपर अगर हिंदी में पढ़ रहा हूँ और उसमें कुछ अच्छा सा आर्टिकल आ गया तो मैं कटिंग वहाँ से नोट कर लेता था। तो कभी भी लैंग्वेज को बैरियर मत बनने दें। जब जो भी मेरे पास स्टूडेंट्स हैं, जितने भी स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं, मैं उनसे यही बोलता हूँ, जो हिंदी वाले होते हैं मैं उनको ये बोलता हूँ कि यार किसी भी तरह से आप इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू पढ़ना शुरू करो, थोड़ा सा इंग्लिश की तरफ जाओ, क्योंकि ठीक है हिंदी में मटेरियल मिलता है, लेकिन आपके बेहतर के लिए होगा कि आप इंग्लिश में कुछ पढ़ना शुरू करो अगर बहुत दिक्कत नहीं है तो। और इंग्लिश वाले हैं उनसे मैं ये कहता हूँ कि आप भी थोड़ा सा फैक्चुअल पोर्शन आपको अगर कमांड करनी है तो आपको हिंदी में थोड़ा मटेरियल पढ़ना पड़ेगा। तो इस बैरियर को तोड़िए, हिंदी वाले इंग्लिश में कुछ पढ़ें और इंग्लिश वाले हिंदी में पढ़ें, तभी आप दोस्तों आगे बढ़ पाओगे, क्यों, क्यों, क्योंकि मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम है। टॉप पे पहुंचने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। टॉप पे मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम होता है, दो चार नंबर के हेर फेर से आदमी या तो PCS बन जाता है तो नहीं बनता है। तो कभी भी लैंग्वेज को बैरियर मत बनने दें और कोशिश करें कि दूसरी लैंग्वेज का अगर मैं मटेरियल कुछ अवेलेबल है और अच्छा है आपको लगता है तो उसको भी वहाँ से लेने की कोशिश करें। तो अपने दिमाग को, दिल दिमाग को फ्लेक्सिबल करें, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल करें, रिजिड ना रहें कि नहीं यार मैं हिंदी में तो मैं हिंदी में पढ़ूंगा, इंग्लिश में तो इंग्लिश में पढ़ूंगा, ये सब नहीं चलता भाई साहब। ठीक है, पाँच लाख लोग फॉर्म भरते हैं, सिर्फ पाँच सौ लोग सेलेक्ट होते हैं। अगर आपको पाँच सौ में आना है, ठीक है, उसमें भी ढाई सौ लोग वो होते हैं जो पिछले साल सेलेक्ट हो चुके होते हैं। तो अगर ढाई सौ लोग में नए लोगों में आना है तो आपको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना ही पड़ेगा। ठीक है, क्या करें आप, एक चीज़ और सबसे इंपॉर्टेंट है, देखिए जो इंग्लिश वाले हैं, जिनको हिंदी और इंग्लिश दोनों आती है या नहीं आती है, दोस्तों अगर आप कंफ्यूज हैं तो कोशिश कीजिए कि आप इंग्लिश में जाएं, इंग्लिश में आपको एडवांटेज मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपको थोड़ा भी इंग्लिश पढ़ पा रहे हैं तो आपको एडवांटेज मिल जाएगा। वो क्यों मिल जाएगा, जैसे मैंने कहा कि पाँच परसेंट जो नंबर मिल जाते हैं आपको, कि हिंदी वालों को अगर दस में से पाँच मिलेंगे तो इंग्लिश वालों को पाँच दस में साढ़े पाँच मिल जाते हैं। उस एडवांटेज को लेकर मेरा मानना है कि ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। तो अगर आप इंग्लिश में लिख पा रहे हो तो इंग्लिश के लिए एडवांटेज आप इंग्लिश अटेम्प्ट करो। दूसरी बात दोस्तों, UPPCS में बहुत ज़्यादा फ्लावरी इंग्लिश लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब कि बहुत ज़्यादा वोकेबलरी होनी होनी चाहिए। आप सिंपल बेसिक इंग्लिश में भी लिख सकते हो, ठीक है। IAS में थोड़ा सा रहता है कि आपको ऐसे वगैरह में बहुत अच्छी लैंग्वेज में लिखना पड़ता है, क्योंकि देखिए वहाँ पे कॉम्पिटिशन ऑल ओवर इंडिया का है, ठीक है। तमिलनाडु के, आंध्र प्रदेश के लोग या दिल्ली के लोग बहुत अच्छी इंग्लिश जानते हैं और उसका वो यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर पड़ेगी तो वो दिख जाती है। लेकिन यूपी UPPCS में इतना ज़्यादा इंग्लिश को लेकर अवेयरनेस नहीं है या इतने मजबूत कैंडिडेट नहीं आते इंग्लिश वाले, क्योंकि जो इंग्लिश वाले होंगे वो IAS की तरफ जाते हैं ज़्यादातर। तो यहाँ पर बेसिक इंग्लिश का इस्तेमाल करके, बेसिक वोकेबलरी का इस्तेमाल करके भी आप अपने आंसर्स लिख सकते हो और आपको नंबर मिल सकते हैं। मेरा बैकग्राउंड, मैं इंजीनियर हूँ मैं, तो मेरा बैकग्राउंड कभी भी बहुत ज़्यादा लिटरेचर का नहीं आता। मेरी इंग्लिश, बेसिक इंग्लिश मैंने लिखी है और मैंने बेसिक इंग्लिश का ही इस्तेमाल किया है दोस्तों, ठीक है। बहुत ज़्यादा वोकेबलरी हाई फाई वाली नहीं इस्तेमाल की, बेसिक इस्तेमाल की, टू द पॉइंट मैंने हमेशा बात की है और इसका मुझे एडवांटेज मिला और मैंने पहले अटैम्प्ट में मेंस क्वालिफाई किया है। तो जो मैं बातें कर रहा हूँ तो अपने उस अनुभव से बता रहा हूँ मैं आपको कि, कि चूँकि मैंने मेंस क्वालिफाई किया हुआ है, इंटरव्यू दिया हुआ है, इसीलिए ये सब बातें मैं बता पा रहा हूँ आपको। तो आपके लिए मेरे पास ये एडवांटेज, आपके एडवाइस है कि आप लोग भी जिसे थोड़ी भी इंग्लिश आती है तो वो इंग्लिश को अटेम्प्ट करें। दोस्त, बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। बाकी एक ONLINE COURSE जो हम प्रोवाइड करते हैं उसके बारे में आपको बता दूँ। एक ONLINE COURSE है दोस्तों UPPCS के लिए 2019 के लिए ही है और इसमें आपको हम ONLINE COURSE है, इसमें आपको VIDEO LECUTRES प्रोवाइड करते हैं, आपको PDF मटेरियल मिलता है और टेस्ट मिलता है, आपको डेली टेस्ट मिलता है। तो इस तरह से आपकी पूरी तैयारी कराई जाती है। प्री और मेंस दोनों की तैयारी कराई जा रही है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। तो इंग्लिश वालों के लिए भी मटेरियल मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। पहले मेंस पढ़ाया जाएगा, बाद में प्री पढ़ाया जाएगा। तो पहले मेंस की तैयारी कराई जा रही है दोस्तों, ठीक है। फीस बहुत कम है, मात्र 500 रुपीज़ पर मंथ की फीस है। तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो और आपका कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो 8317040152 पे कॉल करके मुझसे कोर्स की जानकारी ले सकते हैं। अगर कुछ और भी डाउट्स हैं आपको तो वो भी मुझसे आप डिस्कस कर सकते हैं। आपके डाउट्स को क्लियर करना मुझे पसंद आएगा, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।